साथियों नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती उत्तर कुंजी प्रकरण में आज कई दिनों के बाद आप सभी के बीच में उपस्थित। कोई खुशी वाली न्यूज़ तो नहीं लेके आए हैं, लेकिन सूचना है काम की, इसलिए आपको बता रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट में पूरे आदेश को जो है वो चैलेंज कर दिया गया और इसके साथ साथ स्टे की मांग करी गई है कि स्टे दे दिया जाए, आर्डर पे पूरी तरह से आर्डर पे रोक लगाया जाए जब तक मामला सॉल्व नहीं हो जाता। क्या है संपूर्ण मामला, सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे और भी साथियों तक पहुंचाने का कार्य आपका है, वीडियो को शेयर करिएगा। तो यहाँ से आप देखेंगे इस पूरी सूचना को नज़र रखते हैं। यहाँ से आप देखिए, आप सभी को बड़े दुख के साथ सूचित बताना पड़ रहा है कि हमारे ही बीच के अभ्यर्थी जो कि तथाकथित मुख्य याचिकाकर्ता अभिषेक श्रीवास्तव थे, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपने अपील डायरी नंबर सत्ताईस अट्ठाईस सात दो हज़ार इक्कीस दाखिल की है, जिसमें हम सभी को पहले ही पता लग चुका है था कि पूरा आर्डर चैलेंज कर चुके हैं। ये उतना तक तो ठीक था, लेकिन आज हमारे कैविएट होने की वजह से हमें इनकी नोटिस और पूरी अपील की फाइल प्राप्त हुई है, जिसमें इन्होंने अपने प्रेयर में पहली प्रेयर यह की है कि अंतरिम रिलीफ देते हुए जो फाइनल आदेश आया है उस पर स्टे लगा दिया जाए। अच्छा, ये कैविएट की बात जो चल रही है वो रोहित शुक्ला जी द्वारा जो कैविएट है उसी की बात चल रही है, उसी कैविएट पे जो है नोटिस आई है। और इसके बाद जिसका तात्पर्य यह है कि सीधा सीधा यह कहा गया है कि जब तक सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है तब तक के लिए पहले ही सुनवाई में डबल बेंच के आदेश पर स्टे किया जाए, यानी कोई प्रक्रिया उस आदेश के अनुसार आगे ना बढ़ाया जाए। यह बहुत ही घिनौना कार्य किया गया और जैसा हम सभी सोच रहे थे कि अन्य लोगों का भी भला हो जाए और आगे सुप्रीम कोर्ट से भी ज़्यादा नंबर बढ़े, लेकिन उन्होंने एक नंबर से नियुक्ति की ओर अग्रसर होने वाले पर छुरा जो है भोग दिया गया है। इन्होंने 700 लोगों की नौकरी में टांग अड़ाने की कोशिश की है। टीम ने इनके किए गए गलत कार्य पर अपने बचाव और काट के लिए काट तैयार कर ली है। आप सब परेशान ना हो, बस सजग हो जाएं और लड़ाई के लिए तैयार रहिए। उत्तर कुंजी लीगल टीम के द्वारा ये पोस्ट प्राप्त हुई हमें और जिसकी जानकारी हम आप सभी को प्रेषित कर रहे हैं। और इसके बाद ये आप देखेंगे ये नोटिस, और इस नोटिस में आप बेहतर तरीके से देख पाएंगे, ठीक है। Ad interim expert stay of the judgement, और यहाँ पे पच्चीस आठ दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, ये है नोटिस और इतनी हमें प्राप्त हुई है, इसकी जानकारी हम आप सभी को दे रहे हैं। तो सर्वोच्च न्यायालय में जो डबल बेंच का आदेश है पच्चीस तारीख वाला, उसको चैलेंज कर दिया गया, स्टे की मांग करी गई है।
अब देखना है आगे क्या हो सकता है। अब बात करते हैं टीम RISHABH MISHRA द्वारा डाली गई याचिका के विषय में, क्या सर्वोच्च न्यायालय में वो याचिका पड़ी कि नहीं। देखिए, हमारा काम अभी चल रहा है। हमने आपको पहले भी बताया था और आज भी हम बता रहे हैं कि हमारा साथ सभी के साथ था। हमारे आ, दो परिवार के आगे जाने से हम परिवार को तोड़ नहीं सकते। हमने पहले भी कहा था हम सबके लिए लड़ रहे हैं और हम सबके लिए लड़ेंगे। एक नंबर से पास अभ्यर्थियों को नियुक्ति दिलाने के लिए के लिए भी लड़ रहे हैं और इसके बाद जो हमारे साथी अभी रह गए हैं उनके लिए सर्वोच्च न्यायालय की भी लड़ाई लड़ी जा रही है। इसलिए हमने पूरे ग्राउंड को बेहतर तरीके से देख करके चलना था, क्योंकि इस लड़ाई में सिर्फ एक परिवार साथ नहीं दिया था, हमारे परिवार के संपूर्ण सदस्य लोग हमारा साथ दिए, तो सबका साथ लेकर के ही हम लड़ाई लड़ सकते हैं। किसी भी तरीके से बैर करके या इस तरीके से स्थितियाँ उत्पन्न करके लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती। तो आप सब निश्चिंत रहें, इस समस्या का भी हल निक-, निकाला जाएगा। जो भी हमारे एक नंबर से पास हो रहे अभ्यर्थी हैं वो कतई परेशान ना हो। टीम इस पे अपने स्तर से कार्य कर रही है। टीम के मेंबर उस पे लगे हुए हैं, रोहित जी लगे हुए हैं, राम जी लगे हुए हैं, विकास जी लगे हुए हैं, प्रसून दीक्षित जी लगे हुए हैं, विकास जी लगे हुए हैं, इसके बाद विवेक भाई लगे हुए हैं। टीम का हर एक सदस्य और पूरा पैनल इस मामले को भी देख रहा है।